ओम श्यंति, सत्रम आज की शुरुदान में अपसब का स्वगत है, अविनाशी प्राप्तियां और विनाशी प्राप्तियां दुन में बहुत अंतर है, तो आज परमात्म हमें रेलाइस कराते हैं फिर से, कि अविनाशी प्राप्तियों की स्मृति से अपने शुरेष्ट की खुशी में रहने वाले इच्छा मात्रमा विद्य भवा इच्छाएं किसे अपने आप से इच्छाएं दुनिया वी इच्छाएं इंसानों से दुनिया वी इच्छाएं रखना उन सबसे मुक्त हो जाना इच्छा मात्रमा विद्य भवा तो जिसका बाप ही भाग्य विद सदा यही खुशी रहे कि भाग्य तो हमारा जन्म सिद अधिकार है किसे मिलने वाला परमात्म से, वहा मेरा शुरेष्ट भाग्य और भाग्य विदाता बाप, वहा मेरा शुरेष्ट भाग्य अपना खुद का आत्मा का और भाग्य विदाता बाप, यही गीद काते खुशी म उड़ते रहो ऐसा विनाशी खजाना मिला है जो अनेक जनम साथ रहेगा इस जनम के जो भी हम धन, दौलत, संपत्ती, बदार्त, वस्तु, वैभव एकटे कर रहे हैं वो हमारे साथ नहीं जाएगा जानते हैं तो फिर जाएगा क्या हमारे मन के विचार, हमारे बुद्धी की सोच और भावनाएं और भाव और तीसरा हमारे संसकार या हमारी हैबिट्स या हमारे नेचर यहीं हमारे साथ जाएगे जो कि खजाने हैं और इनको तीनों को चेंज करने के लिए परमात्म खजाने दे रहे हैं तो अविनाशी खजाना मिला है जो अनेक जनम साथ रहेगा क आस्ते आस्ते कोई चीन नहीं सकता लूट नहीं सकता और दुनियावी वाले चीन सकते हैं लूट सकते हैं बदल सकते हैं मैनिप्लेट कर सकते हैं हर चीज कर सकते हैं कितना बड़ा भागय है जिसमें कोई इच्छा नहीं मन की खुशी मिल गई तो सर्वप्राप्तिया हो गई कोई अप्राप्त वस्तु है ही नहीं इसलिए इच्छा मात्रम अविद्या बन गए उम्शंति